हेलो फ्रेंड मेरा नाम एक और आप देखरें अपना यूट्टूब चनल इडिट्ट के रहें वीडियो में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड कल की वीडियो में जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर आपको इन चारो अप्लिकेशन दो पर कोई प्रस्नल वीडियो चाहिए तो आप मुझे मैसेज किजिगा तो फ्रेंड बहुत लोगोंको रिक्वेस्ट हुए कि यह आपने वाटर्षट डिट मेसेज वाला जो एप्लिकेशन है आपने बताया उस एपलिकेशन जो उपर एक प्र्श्डंड बनाईए तो फ्रेंड यह वीडियो बस उसी एपलिकेशन वर्क करता है यह दूसरा अप्लिकेशन है बट उससे ज्यादा वर्क करता है और उससे ज्यादा बेटर एक्सपरियंस देने वाला है तो फ्रेंड देखते हैं उस अप्लिकेशन को फ्रेंड इस अप्लिकेशन का नाम है नोटी सेवर जो की Google Play Store पे अबलेबर है आप उसे वहा अप्लिकेशन को और कैसा वर्क करता है तो फ्रेंड यह है यह वह अप्लिकेशन नोटी सेवर जो की Google Play Store पे अबलेबर है और यह देखिए उसका कुछ ऑपन होने बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आता है और देखते हैं यह वर्क कैसे करता है वर्क करता है कि नहीं करता है तो फ्रेंड देखिए मैं चेक करता हूं तो यह देखिए मेरे एक फ्रेंड ने मैसेज किया है जो मैसेज करके वह डिलीट कर दिया है वह यह तीन मैसेज है मेरे करन भाई एक भाई है जो की मैसेज किया था और डिलीट कर दिया है तो देखते हैं यह वर्क करता है कि नहीं है करता हूँ चिक करता हूँ और देखता हूँ यह रीसटोर है कि नहीं चैट वाले ऑप्सन में यह पूरा मैसेज रीश्टोर किया है यह है अभी को रिस्टोर किया हूँ तो फ्रेंड यह देखिए मुझे जो उसने डिलेट किया था मैसेज वो तीनों मैसेज यहां सो कर रहा है जो कि हैलो कैसे हो भाई और कहां हो यह तीन मैसेज थे और यहां नीचे में लिखाया दिस मेसेज बाद डिलेट जो कि पहले से मैसेज डिलेट हो चुका है उस मैसेज क जाके डाउड कर सकते हैं और यह application जैसे के आपको मैंने बताया कि यह application आपके WhatsApp डिट मैसेज कोई नहीं आपके phone के सारे application के notification को यह restore करता है तो फ्रेंट बहुत ही कमाल की application है कर वाले application से भी best work करने वाला यह application है आप इसे Google Play Store पे जाके डाउड कर ले तो फ्रेंट बस आज की वीडियो में बस इतना ही था अगर अगर किसी और application के ऊपर या अगर यह वीडियो चाहिए आप लोगों को तो आप मुझे comment करके बता है मैं आपको जरूर बडियो बनाऊंगा तो फ्रेंट आज की वीडियो में बस इतना ही बिलते है कल की वीडियो में और हाँ अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंट के साथ